नमस्कार किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम प्रोक्लम के बारे में विस्तार पूर्वक से जानकारी देने वाले हैं। खासकर इसका रिजल्ट कुछ किसान भाइयों को मिलते हैं और कुछ किसान भाइयों को नहीं मिलते हैं। ऐसा क्यों होता है, तो इसी सवाल का जवाब हम इस वीडियो में देने वाले हैं। किसान भाइयों, प्रोक्लम का कंटेंट और मोड ऑफ एक्शन, प्रोक्लम किन किन फसलों में काम करता है और किन किन कीटों के ऊपर प्रोक्लम बहुत अच्छी तरीक़े से काम कर लेता है, प्रोक्लम के कम्बिनेशन कैसे बनाएं, प्रोक्लम के कीमत क्या है, इसका सही डोज कितना है या फसलों में किन कितने दिनों तक काम करता है और किस मौसम में इसका रिजल्ट अच्छा रहता है। तो इस वीडियो में इसके बारे में विस्तार पूर्वक से जानकारी दी गई है, तो वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। दोस्तों, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें emamectin benzoate पाँच परसेंट ई एस जी फॉर्म में आता है। ई एस जी का मतलब है सोल्यूबल ग्रेनुअल होता है, यह हमारे खाने की सेव जैसा होता है। प्रोक्लम बहुत सारी कंपनी का आता है, इनमें से आप किसी भी कंपनी का प्रोक्लम ले सकते हैं। लगभग सबका रिजल्ट समान ही होता है। जैसे एगोसिस कंपनी का जुपिटर के नाम पे आता है, इफ्को कंपनी का इगाओ के नाम पे आता है और धानुका कंपनी का ई एम वन के नाम पे आता है और भी बहुत सारी कंपनी का भी आता है। अब प्रोक्लम के मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो प्रोक्लम नॉन सिस्टमेटिक insecticide होता है, जिसमें सिर्फ ट्रांसल्यूमिनर एक्शन होता है, जिससे पत्तियों के ऊपर से नीचे तक जा सकता है। यह कीटों के नर्वस सिस्टम पर काम करता है, जिससे कीटों का स्नायु काम न कर पाने के कारण कीट अपना खाना नहीं बना पाते हैं, जिससे कीट आसानी से मर जाते हैं। प्रोक्लम स्प्रे करने के बाद तुरंत ही असर दिखाना शुरू कर देता है और फसल को सुरक्षित अच्छी तरीक़ा से कर लेता है। अब जानते हैं इसकी रेसुअल एक्टिविटी के बारे में, यानी यह कितने दिनों तक फसल में काम करता है, तो यह सात दिनों तक फसल में अच्छी तरीक़े से काम करता है। अब जानते हैं इसके प्रोक्लम किन किन फसलों में ज़्यादातर किसान भाई इसका स्प्रे करते हैं। तो प्रोक्लम पत्ता गोभी, फूल गोभी, टमाटर, बैगन, खरबूज, तरबूज, मक्का, धान आदि फसलों में इसका स्प्रे करते हैं। कहने का मतलब है जिन फसलों में इल्लियों का अटैक होता है उन सब फसलों में आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। अब बात करते हैं प्रोक्लम किन किन कीटों पे अच्छी तरीक़ा से काम करता है। तो Proclum stem borer, fruit borer, leaf folder, spot borer, sedum trade Lutra, armyworm और पिनबर्ग में अच्छी तरीक़ा से काम करता है। अब बात करते हैं इसके कम्बिनेशन की। प्रोक्लम का कम्बिनेशन आप किसी भी केमिकल के साथ मिलाकर कर सकते हैं। खासकर परफेक्ट सुपर और क्रोपाई फाइस के साथ इसका स्प्रे करते हैं, प्रोक्लम का रिजल्ट कई गुना बढ़ जाता है। अब इसकी खास बात करें तो कई किसान भाइयों का इसका रिजल्ट अच्छा नहीं मिलता है और कई किसान भाइयों को इसका रिजल्ट अच्छा मिलता है। तो ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे क्या कारण होता है? तो इसके पीछे जो कारण होता है, अगर गर्मियों के मौसम में जब टेम्परेचर 40 से 45 डिग्री के ऊपर चला जाता है तो उस अवस्था में अगर आप प्रोक्लम का स्प्रे करेंगे तो रिजल्ट बहुत ही कम मिलता है। वही ठंड के मौसम में जब टेम्परेचर 30 से 35 या 20-25 डिग्री के अंदर होता है तो इसमें प्रोक्लम का रिजल्ट बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। अगर गर्मियों के मौसम में इसका स्प्रे करते हैं तो परफेक्ट सुपर को ज़रूर मिला लें, उससे इसका रिजल्ट अच्छा मिलेगा।
अब इसके कीमत और डोज की बात कर लें तो सबसे पहले इसके कीमत की बात कर लें। दोस्तों, इसका कीमत मार्केट में दो सौ ग्राम का पैक जो आता है वह दो सौ से ढाई सौ रुपये के आसपास मिल जाता है। अब बात आती है इसकी डोज की, तो सोलह लीटर पानी में आठ ग्राम प्रोक्लम मिला के स्प्रे करेंगे तो यह बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। दोस्तों, हमें उम्मीद है वीडियो में बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि हमारी खेती संबंधित अगली वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो धन्यवाद वाचिंग माय वीडियो।